Good morning guys, welcome to our YouTube channel let's learn with Abhishek. तो हाजिर हैं हम दोस्तों अपने बोले हुए पूरे वचन को निभाने के लिए। हमने आपको बोला था कि हर संडे को आपका न्यूमेरिकल का लेक्चर पहुंच जाएगा फिजिक्स का, तो उसको हम पूरा करने के लिए आ चुके हैं गाइस। और welcome to our YouTube channel let's learn with Abhishek. मैं हूं अभिषेक। स्टार्ट करता हूं आज का लेक्चर। हमारा पहला लेक्चर है न्यूमेरिकल्स का, और बेसिकली हम लोग इसमें लेके चलेंगे गाइस NCERT का सॉल्यूशन। पहले हम लोग NCERT को सॉल्व करेंगे और NCERT को सॉल्व करने के बाद हम लोग एचसी वर्मा, डीसी पांडे और दूसरे न्यूमेरिकल्स के जितने भी बुक हैं उनको हम लोग कैरी ऑन करेंगे गाइस। तो स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन के साथ। जो हमारा टॉपिक चल रहा है वो चल रहा है इलेक्ट्रोस्टैटिक। इलेक्ट्रोस्टैटिक चैप्टर वन जो है इलेक्ट्रोस्टैटिक से रिलेटेड NCERT का, वो हम लोग का भी चलेगा। तो बेटर यही होगा कि आप लोग थोड़ा कॉन्सेप्ट को जो है क्लियर रखें। ये जो है टॉपिक आपको काम देगा बोर्ड में, बोर्ड के साथ साथ आईआईटी, एनआईटी और दूसरे भी इंजीनियरिंग और मेडिकल के competitive exams में। तो स्टे ट्यून विथ मी, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आज आपको। बस एक शर्त है, आपको यही करना है गाइस कि क्वेश्चन मैं जैसे पढ़ूंगा, क्वेश्चन को जैसे समझाऊंगा, आपको वीडियो को पॉज करना है और खुद से पहले अटेम्प्ट लेकर के देखना है। अगर आप अटेम्प्ट ले पाते हैं तो ठीक है, और नहीं तो फिर हम सॉल्व करेंगे। तो चलते हैं गाइस, हमारा पहला क्वेश्चन है। देखिए गाइस, हमारा पहला क्वेश्चन है कि what is the force between two small charge spheres having charge of two into ten to the power minus seven coulomb and 3 into 10 to the power minus 7 coulomb placed 30 centimeter apart in air। और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले बता देगा इसकी प्रीवियस में हम इंट्रो का लेक्चर बनाए थे न्यूमेरिकल्स के लिए, उसमें हम इसको सॉल्व कर चुके हैं। तो एक जो बच्चे इसको देख चुके हैं एक बार और देख लीजिए, आपका रिपीटेशन हो जाएगा, प्रैक्टिस हो जाएगा, इसमें कोई बुराई नहीं है। जो बच्चे नए हैं उसको ध्यान से देखिए। तो क्वेश्चन को समझते हैं गाइस। क्वेश्चन बोल रहा है कि दो चार्ज स्फीयर है और एक का वैल्यू है two into ten to the power minus seven coulomb और दूसरा का वैल्यू है three into ten to the power minus seven coulomb, और दोनों के बीच का दूरी है थर्टी सेंटीमीटर और दोनों हवा में रखे हुए हैं। तो दोनों के बीच का फोर्स क्या होगा ये निकालना है हमें। देखिए दो है, जैसे हम लोग मान के चलते हैं, एक है Q1, दूसरा Q2। Q1 का value two into ten to the power minus seven, Q two का value three into ten to the power minus seven coulomb coulomb, और दोनों के बीच का जो दूरी है वो है थर्टी सेंटीमीटर। तो इसको सॉल्व करने के लिए अब क्या करना पड़ेगा, देखिए गाइस, किसी भी न्यूमेरिकल को सॉल्व करने का सबसे पहला तरीका होता है कि व्हाट इज गिवन, दिया क्या है। दूसरा what is to be find out, क्या निकालना है। और तीसरा फॉर्मूला। फिर चौथे में आता है हमारा कॉन्सेप्ट। हाँ, फॉर्मूला पहले याद होना चाहिए। तो इसमें दिया क्या क्या है गाइस, देखिए इसमें हमारा पहला चार्ज दिया हुआ है two into ten to the power minus seven coulomb, दूसरा चार्ज दिया हुआ है three into ten to the power minus seven coulomb, और दोनों के बीच का दूरी है थर्टी सेंटीमीटर। इसको अपन अगर मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो thirty into ten to the power minus two metre. तो पहला स्टेप हमारा सॉल्व हो गया गिवन। अब दूसरा में फॉर्मूला देखते हैं, निकालना तो है फोर्स, हम लोग जानते हैं कि फोर्स क्या होगा, ये हमको निकालना है, क्वेश्चन बोला है। अब फॉर्मूला क्या होता है फोर्स का, याद कीजिए कूलॉम्ब्स लॉ इन इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पढ़ाए थे, जो बच्चे थ्योरी नहीं देखे हैं वो जाके थ्योरी देखिए, और जिसका नहीं भी क्लियर है, जिसका पहला लेक्चर है उसको भी अच्छे से समझ में आएगा, बस आप मेरे साथ बने रहिए। देखिए कूलॉम्ब्स लॉ का फॉर्मूला हमने पढ़ा था, F is equals to K Q one Q two by R square. K जहां पर है इलेक्ट्रोस्टैटिक कांस्टेंट और K का वैल्यू होता है nine into ten to the power nine. अब आगे चलते हैं गाइस। देखिए बच्चे, वी नो दैट, हम लोग जानते हैं force is equal to K Q one Q two by R square. K का वैल्यू हमने अभी आपको बताया nine into ten to the power nine, Q one का वैल्यू दिया हुआ है, क्यू टू का भी वैल्यू दिया हुआ है और आर भी दिया हुआ है। इसमें सॉल्व बैठाएंगे, सॉल्व करेंगे, हमें हमारा आंसर मिल जाएगा। हाँ देखिए K का value nine into ten to the power nine, Q one का value two into ten to the power minus seven दिया हुआ है, क्यू टू का value three into ten to the power minus seven ये भी दिया हुआ है, और डिस्टेंस दिया था थर्टी सेंटीमीटर, इसको हमने मीटर में बदला था thirty into ten to the power minus two metre. इसका स्क्वायर दिया हुआ है तो इसको अभी हम स्क्वायर करेंगे। अब इसको अगर हम सॉल्व करते हैं गाइस, तो इसको ओवरऑल सॉल्व करने के बाद जो है वैल्यू आएगा six into ten to the power minus three newton. हमने ओवरऑल सॉल्व करके दिखाया, आपको बीच के स्टेप्स को सॉल्व करना है, उतनी कैलकुलेशन आपको स्ट्रांग रखनी पड़ेगी। जिनको दिक्कत है आप मुझे इसको सॉल्व करके आप व्हाट्सएप के थ्रू, फेसबुक के थ्रू, फेसबुक में जो ग्रुप बना हुआ है साइंस जोन का ग्रुप, उसमें आप जाकर के पोस्ट कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप, मैं उसको चेक कर दूंगा। और आपको आ, मैं अगर नहीं चेक पाया, कर पाया तो वहाँ पर बहुत सारे आपके दोस्त लोग भी वहाँ पर जुड़े हुए हैं, तो आपके आंसर को वो रिव्यू कर देंगे गाइस। तो आप इसको बना के दिखाइए, फाइनल आंसर आएगा six into ten to the power minus three newton.
तो इस तरह से हमारा पहला क्वेश्चन खत्म होगा। इस हमारा दूसरा क्वेश्चन हाजिर आपके सामने। दूसरा क्वेश्चन कहता है कि इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जो है किसी एक स्मॉल स्फीयर ऑफ चार्ज के पर जिसका वैल्यू है 0.4 माइक्रोकूलॉम्ब, एक दूसरे स्मॉल स्फीयर ऑफ चार्ज जिसका वैल्यू है 0.8 माइक्रोकूलॉम्ब जो कि हवा में रखा हुआ है, उसका फोर्स दिया हुआ है 0.2 न्यूटन। तो क्वेश्चन बोल रहा है कि what is the distance between two spheres, दोनों स्फीयर्स के बीच का डिस्टेंस क्या होगा। दूसरा क्वेश्चन बोल रहा है कि what is the force on the second sphere, second sphere पर कितना फोर्स लगेगा फर्स्ट स्फीयर के कारण। देखिएगा इस क्वेश्चन दिया हुआ है, क्वेश्चन बोल रहा है कि दो चार्ज है, एक का वैल्यू है 0.4 माइक्रोकूलॉम्ब, दूसरा का वैल्यू है माइनस जीरो पॉइंट एट माइक्रोकूलॉम्ब, और दोनों एक मान लीजिए पॉइंट ए पर रखा हुआ है, एक पॉइंट बी पर रखा हुआ है। और जो पहला चार्ज है Q1 जो कि 0.4 माइक्रोकूलॉम्ब है, उस पर फोर्स लगा रहा है Q2 जो कि है 0.8 माइक्रोकूलॉम्ब। क्वेश्चन फिर से समझिएगा, दो चार्ज है, एक 0.4 माइक्रोकूलॉम्ब, एक माइनस जीरो पॉइंट एट माइक्रोकूलॉम्ब, और पहले चार्ज पर दूसरा चार्ज फोर्स लगा रहा है और फोर्स का वैल्यू कितना है 0.2 न्यूटन। तो क्वेश्चन पूछ रहा है कि दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना होगा, निकालिए आप। पहला क्वेश्चन ये। दूसरा क्वेश्चन पूछ रहा है कि दूसरे चार्ज पर कितना फोर्स लगेगा। क्वेश्चन में दिया हुआ है पहले चार्ज पर 0.2 न्यूटन लग रहा है तो दूसरे पर क्या कितना लगेगा। देखिए बच्चे, दिया हुआ है फोर्स जो है वो 0.2 न्यूटन है, पहला चार्ज है 0.4 माइक्रोकूलॉम्ब, और हम लोग सब जानते हैं कि माइक्रो का मतलब होता है ten to the power minus six, मतलब 0.4 point four into ten to the power minus six coulomb. दूसरा चार्ज दिया हुआ है माइनस जीरो पॉइंट एट माइक्रोकूलॉम्ब, मतलब minus zero point eight into ten to the power minus six coulomb. दोनों के बीच का डिस्टेंस क्या होगा पहले ये निकालना है। तो पहले डिस्टेंस निकालते हैं, उसके बाद फिर से समझाएंगे कि फोर्स के बारे में क्या कहना चाह रहा है। और एक चीज गाइस, ये जो फोर्स लग रहा है वो Q1 पर लग रहा है और लगा कौन रहा है, Q2 लगा रहा है, इसको ध्यान में रखिएगा। तो पहले डिस्टेंस निकालते हैं हम। तो फिर से हमारा पहला काम क्लियर गाइस, जो गिवन दिया हुआ है। अब दूसरा जो निकालना है वो भी क्लियर, डिस्टेंस निकालना है। तीसरा काम देखते हैं इसका फॉर्मूला। हम लोग जानते हैं फिर से कि फोर्स बराबर होता है K Q one Q two by R square, और के का जो वैल्यू होता है, के को बोलते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक कांस्टेंट, और के का जो वैल्यू होता है फॉर्मूले के टर्म पर वो होता है one by four pi epsilon naught. ये होता है के का वैल्यू एयर के लिए, हवा के लिए।
अगले दूसरे मीडियम के लिए भी न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे तब आपको अच्छे से समझाएंगे। यहाँ एप्सिलॉन not जो है, यहाँ पर अगर अच्छे से समझ में नहीं आ रहा है तो थ्योरी को एक बार जाकर के देखिए, आपको क्लियर होगा। वैसे यहाँ भी क्लियर हो रहा होगा सबको। के का वैल्यू होता है one by four pi epsilon naught, इसको आप बस याद रख लीजिए अभी। और इसका फाइनल वैल्यू होता है nine into ten to the power nine. Okay, इसको ध्यान में रखना जरूरी है। और हम लोग जानते हैं कि कूलॉम्ब्स लॉ का फॉर्मूला होता है F is equal to K Q one Q two by R square, और K के जगह हम one by four pi epsilon naught भी रख सकते हैं। देखिए बच्चे, हम लोग जानते हैं फोर्स बराबर one by four pi epsilon naught Q one Q two by R square. इस one by four pi epsilon naught की जगह आप सिर्फ के लिख के भी काम चला सकते हैं। के का वैल्यू होता है nine into ten to the power nine. तो देखिए बच्चे, इस के के जगह nine into ten to the power nine बैठाएंगे, क्यू वन के जगह और क्यू टू के जगह zero point four into ten to the power minus six coulomb और minus zero point eight into ten to the power minus six coulomb बैठाएंगे तो हमें मिलेगा F is equal to 9 into 10 to the power 9 into 0.4 into 10 to the power minus 6 into 0.8 into 10 to the power minus 6 by r square. Question उठता होगा कि यहाँ माइनस में था चार्ज तो आप माइनस में क्यों नहीं लिए? हमको सिर्फ यहाँ मैग्नीट्यूड से मतलब है, न्यूमेरिकल वैल्यू से मतलब है, हमको इसके डायरेक्शन से या इसके नेचर से, पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज के नेचर से कोई मतलब नहीं है। इसीलिए हमने कैलकुलेशन को आसान करने के लिए यहां पर प्लस में लिया। अब देखिए हमको निकालना क्या है, आर, क्योंकि फोर्स भी दिया हुआ है 0.2, तो हम लोग आर को निकालने के लिए इस आर स्क्वायर को यहां ले जाएंगे डिवाइड से मल्टीप्लाई में, और इस फोर्स को मल्टीप्लाई से डिवाइड में ले आएंगे। तो अल्टीमेटली हमारा अगला स्टेप आएगा R square is equal to 9 into 10 to the power 9 into 0.4 into 10 to the power minus 6 into 0.8 into 10 to the power minus 6 by 0.4। देखिए यहां पर आर स्क्वायर गया तो नीचे एफ आया ना, एफ का वैल्यू था 0.2, सॉरी 0.4 नहीं 0.2। अब R square is equal to आ जाएगा 9। देखिए देखिए बच्चे, यहां पर 0.2 से 0.4 कैंसिल आउट हुआ तो बचा 2। तो फाइनली अगले स्टेप में आएगा R square is equal to 9 into 2, मतलब सारा न्यूमेरिकल्स को एक साथ कर रहे हैं और पावर वाले टर्म को आगे ले जाएंगे। 9 into 2 into 0.8 into ten to the power 9 into ten to the power minus six and minus six minus twelve, base same है तो पावर ऐड हो जाएगा। तो ये हुआ। फाइनली आर स्क्वायर बराबर हमारा आएगा nine into two into zero point eight, और इसको अगर सॉल्व करेंगे, बेस सेम है, पावर ऐड करेंगे तो प्लस नाइन माइनस ट्वेल्व हमारा हो जाएगा माइनस थ्री।
अब देखिए गाइस, तो नाइन इंटू टू और यहाँ पॉइंट अगर हटा देंगे 0.8 से तो ये एट बाई टेन हो जाएगा into ten to the power minus three, तो आर स्क्वायर बराबर आएगा nine into two into eight into ten to the power minus four. Finally ये आएगा गाइस नाइन टू जा eighteen into eight one forty four into ten to the power minus four, ये आया आर स्क्वायर बराबर। और अगर हमको आर निकालना है तो इधर से स्क्वायर हटेगा और इधर रूट चढ़ेगा, तो root under one forty four into ten to the power minus four. R बराबर वन फोर्टी फोर के रूट से बाहर आएगा ट्वेल्व और ten to the power minus four बाहर हो जाएगा टेन पावर माइनस टू। ये जो आ रहा था ये मेरा सेंटीमीटर में आ रहा था गाइस, हम सेंटीमीटर में कैलकुलेट करके चल रहे थे, तो इसको अगर हम मीटर में कन्वर्ट करें तो 0.12 मीटर होएगा, या आप इसको सिर्फ twelve into ten to the power minus two में ही छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहां पर जो, सॉरी गाइस मैंने मोबाइल साइलेंट करना भूल गया था। आ, तो देखते हैं, ए, यहां पर जो फोर्स बोला है, ये जो 0.2 न्यूटन का फोर्स लग रहा है ये पहले चार्ज पर लग रहा है दूसरे चार्ज के कारण। दूसरा क्वेश्चन बोल रहा है कि दूसरे चार्ज पर कितना फोर्स लगेगा। तो हम लोग सब जानते हैं कि यहां न्यूटन का थर्ड लॉ फॉलो करता है कूलॉम्ब्स लॉ, हमने आपको पढ़ाया था वेक्टर फॉर्म में कि अगर Q1 और Q2 दोनों के बीच फोर्स लग रहा है तो Q1 Q2 के ऊपर जितना फोर्स लगाएगा उतना ही फोर्स Q2 जो है वो Q1 के ऊपर लगाएगा। That's it. इसका मतलब अगर Q1 के ऊपर 0.2 न्यूटन लग रहा है तो Q2 के ऊपर भी कितना लगेगा, 0.2 न्यूटन ही लगेगा। मतलब दूसरे क्वेश्चन का आंसर होगा 0.2 न्यूटन। NCERT में कुछ कुछ क्वेश्चन जो है थ्योरेटिकल भी दिए हैं हुए हैं गाइस एक्सरसाइज में, तो उनको भी हम साथ साथ में डील करके चल रहे हैं, तो सारा का सारा NCERT solution आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री। देखिए बच्चे, क्वेश्चन नंबर थ्री का पहला पार्ट है explain the meaning of the statement electric charge is quantized. Quantize मतलब क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज बेसिकली इसमें हम लोग लिखना है। तो आप लोग को हम पढ़ाए थे प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज में बहुत ही अच्छे से, वीडियो के नीचे जाइएगा उसका लिंक मिल जाएगा और इसका सॉल्यूशन आपको वहां पर मिल जाएगा। अगर हम यहाँ भी एक्सप्लेन करने लगे तो वीडियो का लेंथ बहुत लंबा हो जाएगा और फिर मुझे अपलोड करने में प्रॉब्लम होगी गाइस। और मौसम भी आज ख़राब है इसलिए थोड़ा लेट से हम वीडियो भी रिकॉर्ड कर रहे हैं और आपको सुनाई देता होगा थोड़ा थोड़ा पानी भी बरस रहा है गाइस। अ, अगला क्वेश्चन है why one can ignore quantization of electric charge when dealing with macroscopic that is large scale of charge. Large scale of charge पर तो क्वेश्चन बोल रहा है कि अगर हम बहुत ज्यादा मात्रा में चार्ज का प्रॉब्लम सॉल्व करें जहां पर चार्ज का वैल्यू बड़ा बड़ा हो तो उसमें हम क्वांटाइजेशन को इग्नोर क्यों कर सकते हैं। तो एक बार इसके लिए हम क्विक में बता ही देते हैं कि क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज कहते किसको हैं।
देखिए बच्चे, हम लोग सब जानते हैं कि किसी भी बॉडी में मान लीजिए बहुत सारा चार्ज है, Q one, Q two, Q three, Q four, Q five, dot dot dot, और अगर हमको टोटल चार्ज निकालना है तो टोटल चार्ज निकालने के लिए सबको हम लोग ऐड कर देंगे, क्यू थ्री, क्यू फोर सबको ऐड कर देंगे और फाइनली मेरा टोटल चार्ज निकल जाएगा। और हम लोग ये भी जानते हैं गाइस कि किसी भी बॉडी में जो चार्ज होता है वो या तो इलेक्ट्रॉन का चार्ज होता है या तो प्रोटॉन का चार्ज होता है, और दोनों को दर्शाते ई से ही हैं। अगर वो इलेक्ट्रॉन का रहेगा तो माइनस ई से और प्रोटॉन का रहेगा तो प्लस ई से दर्शाएंगे। और ई का जो वैल्यू होता है वो फिक्स होता है, वो होता है one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. अगर इलेक्ट्रॉन का रहे तो minus one point six into ten to the power minus nineteen, और अगर प्रोटॉन का रहे तो सिर्फ plus one point six into ten to the power minus nineteen. मतलब हम लोग जानते हैं कि बहुत सारा चार्ज अगर हमको निकालना है तो बहुत सारे छोटे-छोटे चार्ज को ऐड कर देंगे, और ये जो छोटा-छोटा चार्ज है या तो इलेक्ट्रॉन का चार्ज होगा या तो प्रोटॉन का चार्ज होगा, जिसको हम लोग ई से दर्शाते हैं, प्लस ई या माइनस ई उसको हम बाद में देखेंगे। तो देखिए टोटल चार्ज के जगह Q one, Q two, Q three ना लिख करके ई ई ई हम लिख सकते हैं, क्योंकि यहां पर जितना भी चार्ज है वो या तो इलेक्ट्रॉन का चार्ज होगा या तो प्रोटॉन का, जिसका वैल्यू सेम होता है। अब अगर मान लीजिए एन चार्ज है तो इसको एन तक ऐड करना पड़ेगा, Q one, Q two, Q three, Q four, Q five, Q six, Q seven dot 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 Q N तक। तो अगर एन तक ऐड करना पड़ेगा मतलब निचले स्टेप में ई को भी एन तक ऐड करना पड़ेगा, समझ रहे हैं। तो ई को एन तक ना ऐड करके अगर हम ई को एन से मल्टीप्लाई कर दे तो कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं। मतलब क्यू बराबर क्या निकला, ई इंटू एन। मतलब फाइनली हम लोग क्या लिख सकते हैं, क्यू बराबर एन ई। लेकिन यहां से हमको ये नहीं पता चला कि ये जो टोटल चार्ज है उसका वैल्यू पॉजिटिव में होगा या नेगेटिव में होगा। तो अगर ये इलेक्ट्रॉन का चार्ज होगा तो ये नेगेटिव में, प्रोटॉन का होगा तो पॉजिटिव में। दूसरी भाषा में अगर ये कोई बॉडी अपने जगह से चार्ज को निकालता होगा, मतलब यहां पर बेसिकली आप समझ सकते हैं कि अगर इलेक्ट्रॉन का यहां लॉस होता होगा तो हो जाएगा ये पॉजिटिव में, अगर इलेक्ट्रॉन का गेन होता होगा तो यहां हो जाएगा नेगेटिव में। इसके लिए आप केमिस्ट्री को प्रीफर कर सकते हैं। तो ये है basically quantization of charge, Q बराबर प्लस माइनस एन ई। अब देखिए बच्चे, यहां क्वेश्चन पूछ रहा है कि जब ज्यादा मात्रा का चार्ज हम लोग लेते हैं तो इस Q बराबर प्लस माइनस एन ई को हम लोग नेग्लेक्ट क्यों कर देते हैं। तो सिंपल सी चीज इस यहां पर समझिएगा कि चार्ज का जो वैल्यू है बहुत छोटा होता है। जैसे कि अगर हम लोग एक टेस्ट ट्यूब में एग्जाम्पल के रूप में आपको समझा रहे हैं, वाटर ले टेस्ट ट्यूब में जो हमारा लैब में होता है, तो इससे अगर वाटर के मॉलिक्यूल को निकालने बोला जाए कि कितना सारा वाटर का मॉलिक्यूल होगा, एच टू ओ का मॉलिक्यूल, तो एक मिनट के लिए हम लोग समझ जाएंगे कि चलो हम लोग कैलकुलेट कर देंगे। लेकिन समंदर में जितना पानी है उसके वाटर के मॉलिक्यूल का संख्या अगर हमको निकालना बोला जाए तो निकालना पॉसिबल नहीं है, मतलब उसको हम लोग नेग्लेक्ट करके चलेंगे। दूसरी भाषा में बोल, बोल सकते हैं हम लोग कि देखिए, अ, अगर मान लीजिए छोटा सा टेस्ट ट्यूब है, इससे दो बूंद भी पानी नीचे गिर जाता है तो यहाँ पर फर्क पड़ेगा रिएक्शन में, लेकिन एक समंदर से अगर चार बूंद पानी निकल जाए तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मतलब बड़े-बड़े स्तर में अगर चार्ज के साथ डील करते हैं तो छोटा-छोटा चार्ज क्यू बराबर एन ई, ई का वैल्यू तो बहुत कम होता है ना, one point six into ten to the power minus nineteen, तो वहाँ दस पाँच इलेक्ट्रॉन इधर उधर भी हो जाएगा कैलकुलेशन में, तो ज़्यादा दिक्कत नहीं है। इसीलिए ज़्यादा मात्रा में जब हम लोग चार्ज को मतलब डील करते हैं तो इसका यूज़ हम लोग नहीं करते हैं क्वांटाइजेशन का। हमारा अगला क्वेश्चन है गाइस कि when a glass rod is rubbed with silk cloth, जब कभी किसी ग्लास रॉड को सिल्क क्लोथ से रब किया जाता है, रगड़ा जाता है, चार्जेस अपीयर ऑन बोथ, तब दोनों में चार्ज प्रोड्यूस हो जाता है। A similar phenomena is observed, इसी तरह का फेनोमेना जो है महसूस किया जाता है विथ मैनी अदर पेयर्स, बहुत सारे पेयर्स के साथ, बहुत सारे बॉडीज के साथ। एक्सप्लेन करना है आपको कि ये, ये जो है, ये जो ऑब्जर्वेशन है, ये जो एक्सपेरिमेंट है, इसमें law of conservation of charge को किस तरह से दर्शाया जाता है। मतलब ये जो एक्सपेरिमेंट है ये law of conservation of charge को किस तरह से फुलफिल करता है। देखिए, जब कभी भी किसी ग्लास रड को अगर सिल्क के कपड़े के साथ रबिंग करते हैं हम लोग, तो जो ग्लास का जो रड है वो पॉजिटिव चार्ज का हो जाता है और सिल्क का जो क्लोथ है वो नेगेटिव चार्ज का हो जाता है। अब ध्यान से सुनिएगा, अब आपके माइंड में क्वेश्चन आएगा कि हम लोग कैसे जानते हैं कि ग्लास के रॉड का जो चार्ज है वो पॉजिटिव का होगा और सिल्क के क्लोथ का जो चार्ज है वो नेगेटिव होगा। तो इसको नापने के लिए एक डिवाइस होता है गाइस, उसे हम लोग कहते हैं इलेक्ट्रोस्कोप। इस इलेक्ट्रोस्कोप से नाप करके हम पता करते हैं कि जो ग्लास का रॉड है उसमें पॉजिटिव चार्ज आया है और सिल्क का जो क्लोथ है उसमें नेगेटिव चार्ज आया है। अब देखिए, जितना पॉजिटिव चार्ज आपका ग्लास के रॉड के ऊपर होगा उतना ही नेगेटिव चार्ज सिल्क के क्लोथ के ऊपर होगा। मतलब ओवरऑल चार्ज जो है वो रिजल्टेंट जीरो हो जाएगा। अब इसको अगर हम प्रैक्टिकली सोचें तो रबिंग करने से पहले टोटल चार्ज कितना था? जीरो दोनों में, और रब करने के बाद कितना हो गया? एक में जितना पॉजिटिव दूसरा में उतना नेगेटिव, तो ओवरऑल यहां पर भी रिजल्टेंट जीरो हो गया। तो इस तरह से ये कंजर्वेशन ऑफ चार्ज को भी फॉलो करता है। रब करने से पहले भी चार्ज जीरो और रब करने के बाद भी चार्ज जीरो, मतलब charge has been neither created nor destroyed, it has only been transformed from one body that is glass rod to another body that is silk cloth.
अगर दूसरे एग्जाम्पल से इसको समझना चाहें तो हम लोग समझ सकते हैं। जैसे अगर मान लीजिए हम सोडियम क्लोराइड का एग्जाम्पल लें तो सोडियम क्लोराइड जिसको कॉमन सॉल्ट बोलते हैं, इसका अभी चार्ज जीरो है, लेकिन जब इसको हम लोग वाटर में डालेंगे तो ये सोडियम जो है Na plus और Cl minus में टूटेगा। मतलब यहाँ पर अगर प्लस क्यू चार्ज होगा तो यहाँ पर माइनस क्यू, ओवरऑल चार्ज कितना हो जाएगा? जीरो। मतलब रिएक्शन से पहले भी चार्ज जीरो और रिएक्शन के बाद भी charge zero. Charge has neither been created nor been destroyed, it has only transform from one form to another form. यहां पर ना क्रिएट हुआ ना मरा है, पहले भी जीरो था बाद में भी जीरो रहा। तो इस तरह से ये फॉलो करता है कंजर्वेशन ऑफ चार्ज को। I hope अब आप समझ गए होंगे गाइस, अब आपके माइंड में क्लियरिटी आ गई होगी इसके रिलेटेड। अगर फिर भी क्लियर नहीं है तो कमेंट सेक्शन में पूछिए, हम फिर से डाउट आपका क्लियर करने की कोशिश करेंगे। हो सकता है तो एक बार वीडियो को पॉज कीजिए, पॉज करके पीछे जाइए, फिर से देखिए, अगर नहीं समझ में आया तो समझ में आपको डेफिनेटली आएगा। अगला क्वेश्चन है गाइस, फोर पॉइंट चार्ज है, चा, चार छोटे छोटे चार्ज है, Q A, Q B, Q C, Q D. Q A का वैल्यू है टू माइक्रोकुलॉम्ब, क्यू बी का वैल्यू है minus five microcoulomb, Q C, Q C का वैल्यू है टू माइक्रोकुलॉम्ब और क्यू डी का वैल्यू है माइनस फाइव माइक्रोकुलॉम्ब। और ये जो है किसी स्क्वायर, कोई स्क्वायर है ए बी सी डी, उसके चार कॉर्नर पर रखे हुए हैं और इस स्क्वायर के बीच में सेंटर में वन माइक्रोकुलॉम्ब का चार्ज जो है प्लेस किया हुआ है, रखा हुआ है। तो सेंटर पर कितना फोर्स लगेगा ये निकालना है। देखिए four point charges Q A, Q B, Q C, Q D, two microcoulomb minus five microcoulomb, two microcoulomb minus five microcoulomb, वो चार corner, four corners of a square A B C D located है, uh, जिसका साइड है टेन सेंटीमीटर। तो what is the force on the charge of one microcoulomb placed at the centre of the square. तो स्क्वायर के सेंटर में जो वन माइक्रोकुलॉम्ब का चार्ज होगा उस पर कितना फोर्स लगेगा। देखिएगा इस सिचुएशन को आप यहां देख सकते हैं, पॉइंट ए पर minus two microcoulomb, point B पर माइनस फाइव, पॉइंट सी पर प्लस टू और पॉइंट डी पर माइनस फाइव। यहां पर वन माइक्रोकुलॉम्ब का चार्ज रखा हुआ है। तो देखिए गाइस, इस पर पूछ रहा है कि यहां पर रिजल्टेंट फोर्स कितना होगा। देखिएगा इस क्वेश्चन में दिया हुआ है कि यहाँ माइनस फाइव, यहाँ माइनस फाइव, माइक्रोकुलॉम्ब, माइक्रोकुलॉम्ब, यहाँ पर टू, यहाँ टू, माइक्रोकुलॉम्ब, माइक्रोकुलॉम्ब, और टेन टेन सेंटीमीटर का पूरा डिस्टेंस है और सेंटर पर वन माइक्रोकुलॉम्ब का रखा हुआ है। डायगोनल का वैल्यू हमको पता नहीं है। अब देखिएगा इस, इसमें हम लोग को सबसे पहले डायगोनल हम लोग को निकालना पड़ेगा। तो डायगोनल यहाँ पर निकालते हैं अगर पाइथागोरस थ्योरम से, ये हो जाएगा टेन, ये हो जाएगा टेन, मतलब साइड जो है वो टेन दिया हुआ है। और हम लोग डायगोनल का फॉर्मूला जानते हैं रूट टू इंटू साइड, ये हम लोग क्लास टेन में पढ़े थे कि साइड इंटू रूट टू होता है, साइड का वैल्यू टेन है, मतलब डायगोनल का वैल्यू हो जाएगा टेन रूट टू।
तो यहाँ पर देखिए गाइस, ये हो गया टेन टेन और यहाँ पर हो जाएगा टेन रूट टू, और यहाँ से अगर हम सेंटर से नापे तो इधर इधर आधा हो जाएगा, ये फाइव रूट टू, ये five root two, total overall add करेंगे तो टेन रूट टू आएगा। अब देखिए अगर ये टेन रूट टू कैसे आ रहा है ये आपके समझ में नहीं आ रहा है तो यहाँ पर आप पाइथागोरस थ्योरम भी अप्लाई कर सकते हैं। इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर बराबर इसका स्क्वायर, मतलब बेस का है स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर इक्वल टू हाइपोटेनियस का स्क्वायर। देखिए यहाँ पर टेन टेन इस तरह से स्क्वायर ए निकालना है, तो हम लोग जानते हैं इसका नाम कुछ दे देते हैं ए सी, तो ए सी का square equal to ten ten जब वन हंड्रेड प्लस वन हंड्रेड हो गया, मतलब ए सी का square equal to two hundred, मतलब A C equal to under root two hundred. अब इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो टेन रूट टू आएगा। साइड था टेन रूट टू, मतलब साइड इंटू रूट टू आ गया ए सी। तो देखिएगा यहाँ A B, B C, C D और डी ए तीनों जो है टेन सेंटीमीटर है और डायगोनल मेरा टेन रूट टू आया। अब अगर इसको हम सेंटर को ओ मान लें तो O D, O B, O A और ओ सी कितना हो जाएगा, five root two, five root two, five root two, five root two हो जाएगा। फाइव और five ten root two, five और five ten root two, middle में है तो बराबर बराबर हिस्सा में बढ़ गया। अब थोड़ी समझने वाली बात गाइस, यहाँ पर इसके और इसके बीच में अगर हम फोर्स निकालते हैं, यहाँ माइनस फाइव माइक्रोकुलम, यहाँ वन माइक्रोकुलम। अब यहाँ और यहाँ के बीच निकालते हैं तो minus five microcoulomb, one microcoulomb, यहाँ माइनस टू नहीं दिया हुआ गाइस, टू दिया हुआ है। यहाँ और यहाँ भी निकालते हैं तो टू माइक्रोकुलम, वन माइक्रोकुलम, यहाँ और यहाँ निकालते हैं मतलब सी और ओ के बीच तो टू माइक्रोकुलम, वन माइक्रोकुलम, मतलब ये वाला फोर्स का वैल्यू और ये वाला फोर्स का वैल्यू बराबर आएगा, और फिर ए ओ के फोर्स का वैल्यू और ओ सी के फोर्स का वैल्यू बराबर आएगा। मतलब ओवरऑल वैल्यू हर जगह से बराबर आ रहा है, मतलब ओवरऑल जो फोर्स होगा वो नलीफाई हो जाएगा और सेंटर में फोर्स का वैल्यू आएगा जीरो। तो इसको अब डायरेक्ट सेंटर में फोर्स का वैल्यू जीरो लिख सकते हैं। देखिए गाइस, इसको निकाल के दिखाते हैं, एक ठो सॉल्व करके दिखाते हैं, फाइव माइनस फाइव माइक्रोकुलम और इधर माइनस फाइव माइक्रोकुलम वाला। ये सेंटर में रखा हुआ है one microcoulomb minus five microcoulomb. हम लोग जानते हैं एफ इक्वल टू होता है K Q one Q two by R square. तो के का तो value nine into ten to the power nine हुआ, क्यू वन का वैल्यू वन माइक्रोकुलम, क्यू टू का वैल्यू, क्यू टू का वैल्यू हो गया minus five into ten power minus five coulomb, और आर स्क्वायर डिस्टेंस जो आया था फाइव रूट टू का होल स्क्वायर। यही वाला एग्जैक्ट वैल्यू जब हम फिर से लेंगे उधर माइनस फाइव और उसको, तो ये आया। अगर हम, अगर हम अभी यहाँ पर निकालें ये आपका आ जाएगा ए बी सी डी अगर मान के चले तो यहाँ पर माइनस फाइव रखा तो ए बी सी डी, तो डी ओ का वैल्यू ओ सी का भी इसी तरह आएगा, तो दोनों का वैल्यू बराबर हो गया, बराबर हो गया तो एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देगा। सिमिलरली अगर हम उसी तरह से एक जगह टू माइक्रोकूलम बैठाएं और एक जगह जो है वन माइक्रोकूलम बैठाएं और फिर जो डिस्टेंस जो है वो फाइव रूट टू का स्क्वायर रखें तो दोनों तरफ से इतना ही आएगा, two microcoulomb into one microcoulomb, ये भी जो है बराबर हो गया, ये भी एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देगा और रिजल्टेंट सेंटर में फोर्स हमारा हो जाएगा जीरो। हमारा अगला क्वेश्चन है गाइस कि एक इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड लाइन जो है वो कंटिन्यूअस कर्व बनाता है और जो है वो एक दूसरे अभी कभी जो है अचानक से टूटता नहीं है, ऐसा क्यों? तो इसका रीजन है क्योंकि जो चार्ज है ना गाइस वो कॉन्टिन्यूअसली फ्लो करता है, चार्ज जो है उछल उछल के नहीं जाता है। अगर चार्ज उछल उछल के जाता तो फील्ड में पहुंचता, फिर ऊपर उठता, फिर फील्ड में पहुंचता, फिर ऊपर उठता, तो इसके साथ साथ इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन भी नीचे आता, फिर उछल के ऊपर जाता, फिर नीचे आता। मतलब कंटी इसका रीजन सिंपल सी ये बोल सकते हैं कि चार्ज कंटिन्यूअसली मूव करता है, इसीलिए इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन भी कंटिन्यूअस रहता है। इसका दूसरा पार्ट का क्वेश्चन है गाइस कि explain why two electric field line never cross each other. कोई भी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन एक दूसरे को काट क्यों नहीं सकते हैं, इसको एक्सप्लेन करना है। तो ये हम थ्योरी में बहुत ही डिटेल में समझाए थे गाइस, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, जाकर के आप वहां से देख सकते हैं। बार बार एक्सप्लेन अगर हम करेंगे तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है गाइस कि दो पॉइंट चार्ज है क्यू ए जिसका वैल्यू है थ्री माइक्रोकूलॉम और एक पॉइंट चार्ज है क्यू बी जिसका वैल्यू है माइनस थ्री माइक्रोकूलॉम और वो एक दोनों जो है एक दूसरे से 20 सेंटीमीटर की दूरी पर रखे हुए हैं, तो बताइए वैक्यूम में। तो पहला क्वेश्चन पूछता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड जो है सेंटर पर क्या होगा, दोनों बॉडी के सेंटर पर, दोनों चार्ज के सेंटर पर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी क्या होगा गाइस। देखिए गाइस इस क्वेश्चन को हम लोग समझते हैं। देखिए दो चार्ज है थ्री माइक्रोकूलम और माइनस थ्री माइक्रोकूलम, दोनों के बीच का डिस्टेंस है ट्वेंटी सेंटीमीटर। ओके, तो यहां इस पॉइंट पर, इस पॉइंट को मान लेते हैं ओ, इस पॉइंट पर कितना इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी होगा ये निकालना है। देखिएगा इस फिगर में आपको दिखाया गया है three microcoulomb minus three microcoulomb, centre O पर है, वहां पर हमको निकालना है। डिस्टेंस बिटवीन दोनों चार्ज, दोनों चार्ज के बीच का डिस्टेंस है ट्वेंटी सेंटीमीटर, मतलब यहां पर एओ और ओबी का डिस्टेंस अगर देखें तो टेन टेन सेंटीमीटर होगा, आधा आधा दूरी। इसको अगर हम मीटर में कन्वर्ट करना चाहें तो ten into ten power minus two metre. अब नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी जो है वो पॉइंट ओ पर मान लीजिए ई आता है। तो अब हम लोग को करना क्या है, तो हम लोग को करना ये है गाइस कि पॉइंट ओ पर पहले प्लस थ्री माइक्रोकूलम के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी निकालेंगे, फिर पॉइंट ओ पर जो है वो माइनस थ्री माइक्रोकूलम के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी निकालेंगे और रिजल्टेंट निकालने के लिए दोनों को ऐड कर देंगे, E one plus E two.
अब इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी को निकालने के लिए हम लोग जो फार्मूला यूज करेंगे गाइस, फार्मूला होता है K Q by R square. इस के के जगह one by four pi epsilon naught Q by R square लिख सकते हैं और आर के जगह हम लोग यूज करेंगे टेन सेंटीमीटर का, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक का दूरी टेन सेंटीमीटर और यहाँ से यहाँ तक का दूरी है टेन सेंटीमीटर। तो जब प्लस थ्री माइक्रोकूलम के लिए, ए, निकालेंगे तो इसके लिए ये वाला टेन सेंटीमीटर और माइनस थ्री माइक्रोकूलम के लिए निकालेंगे तो ये वाला टेन सेंटीमीटर, इसका हम लोग यूज करेंगे। तो पहले प्लस चार्ज के लिए निकालते हैं गाइस पॉइंट ओ पर, तो प्लस थ्री माइक्रोकूलम चार्ज के लिए हो जाएगा E one is equal to K Q by R square. तो के के जगह हम बोले one by four pi epsilon naught हम लोग लिख सकते हैं, क्यू के जगह दिया हुआ है थ्री माइक्रोकूलम, थ्री माइक्रोकूलम को three into ten to the power minus six coulomb लिख सकते हैं और डिस्टेंस जो है वो ओ ए का स्क्वायर हो जाएगा। देखिए यहाँ पर डिस्टेंस जो है वो है ओ ए, इसके लिए हो जाएगा ओ बी। तो one by four pi epsilon naught, one by four pi epsilon naught, three into ten by minus six, O A के जगह हम बैठा दिए टेन सेंटीमीटर का स्क्वायर, और सेंटीमीटर को अगर हम मीटर में बदलेंगे तो ten into ten to the power minus two metre इसका स्क्वायर करेंगे गाइस। तो हमारा फाइनली ई वन बराबर निकला one by four pi epsilon naught three into ten to power minus six by ten into ten to the power minus two का होल स्क्वायर, और इसका यूनिट होगा न्यूटन पर कूलॉम्ब, क्योंकि हम लोग इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का यूनिट जानते हैं, न्यूटन पर कूलॉम्ब होता है। अब देखते हैं guys electric field intensity point O पर माइनस थ्री माइक्रोकूलम के लिए क्या होगा। तो माइनस के लिए हम लोग क्या करेंगे, अल्टीमेटली हमको सिर्फ मैग्नीट्यूड निकालना है तो मॉड में ले लेंगे, मतलब इसको भी प्लस कर देंगे। तो उसका भी फार्मूला होगा K Q by R square, K के जगह one by four pi epsilon naught, Q के जगह minus three into ten power minus six, mod में डाल देंगे तो ये प्लस हो जाएगा, और आर के जगह यहाँ पर ओ बी का यूज करेंगे, ओ बी का स्क्वायर। तो अल्टीमेटली ये आएगा three into ten power minus six into one by four pi epsilon naught यहाँ पर है by ten into ten power minus two, क्योंकि ओ बी भी टेन सेंटीमीटर ही था, उसको मीटर में चेंज कर दिए, ten to ten power minus two metre, इसका स्क्वायर किए, तो फाइनली ई टू बराबर ये आया। अब अगर हम ई वन और ई टू को ध्यान से देखो तो ई वन बराबर आया था three into ten power minus six by ten ऊपर ten into ten power minus two का whole square into one by four pi epsilon naught. ठीक यही वैल्यू जो है वो ई टू के लिए भी आया है, one by four pi epsilon naught three into ten power minus six by ten into ten to the power minus two metre का होल स्क्वायर। मतलब ई वन और ई टू बेसिकली मेरा इक्वल आया है।
देखिए जो ओवरऑल इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी होगा वो हो जाएगा E one plus E two, direction same है, E one plus E two हो जाएगा। अब E one plus E two और दोनों का वैल्यू जो है वो बराबर है, मतलब ई वन और ई टू दोनों का वैल्यू क्या है, बराबर है, तो इसको हम लोग टू ई वन या टू ई टू लिख सकते हैं। दोनों को ऐड करेंगे, टू प्लस टू या टू इंटू टू करेंगे तो दोनों सेम हो जाएगा, फोर प्लस फोर या फोर इंटू टू करें, फोर को टू टाइम्स से, तो इसीलिए एक को हम लोग दो बार मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा टोटल निकल जाएगा। हाँ, two into one by four pi epsilon naught three into ten power minus six by ten into ten power minus two का होल स्क्वायर न्यूटन पर कूलम्ब। तो फाइनली इसका वैल्यू होगा nine, one by four pi epsilon naught के जगह nine into ten to the power nine बैठाने के बाद हमारा आएगा E is equal to two into nine into ten power nine into three into ten power minus six by ten into ten power minus two metre का होल स्क्वायर। अब फाइनली सॉल्व करने के बाद आएगा five point four into ten to the power six newton per coulomb. ये आया हमारा resultant electric field intensity at point O. अब इसी का दूसरा क्वेश्चन है गाइस इसी नंबर में कि अगर कोई नेगेटिव चार्ज रखा हुआ है जिसका वैल्यू है 1.5 point five into ten to the power minus nine coulomb, वो रखा हुआ है ओ पॉइंट पर, मतलब उसी मिडिल पॉइंट पर, तो उस चार्ज पर कितना फोर्स लगेगा ये निकालना है। तो देखिए गाइस यहाँ पर Q बराबर 1.5 point five into ten power minus nine coulomb दिया हुआ है, F बराबर Q ही होता है, हम लोग जानते हैं। इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी E बराबर होता है F बाई Q, तो F बराबर होगा Q into E, Q की जगह 1.5 into ten to the power minus nine बैठाएंगे और अभी हमारा E कैलकुलेट करके आया 5.4 into ten to the power six. दोनों को बैठा के अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे, दोनों को पुट करके वैल्यू अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ओवरऑल रिजल्टेंट मेरा आएगा, रिजल्ट जो फोर्स का आएगा वो आएगा 8.1 into ten to the power minus three newton. This is our final answer. हमारा अगला क्वेश्चन है गाइस कि अ सिस्टम है टू चार्जेस, दो चार्ज हैं, क्यू ए जिसका वैल्यू है 2.5 point five into ten power minus seven coulomb, दूसरा है क्यू बी जिसका वैल्यू है minus two point five into ten power minus seven coulomb, जो कि पॉइंट ए पर रखे हुए हैं, उसका कोऑर्डिनेट दिया हुआ है zero zero minus fifteen centimetre, मतलब जेड एक्सिस के अलोंग, और दूसरा का कोऑर्डिनेट दिया हुआ है जीरो जीरो प्लस फिफ्टीन, मतलब ये एक नेगेटिव जेड एक्सिस की तरफ है, एक पॉजिटिव जेड एक्सिस की तरफ है। तो जो टोटल चार्ज है वो क्या होगा और इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट क्या होगा, ये निकालना है। देखिए गाइस जो क्वेश्चन में दिया हुआ है उसका सिचुएशन यहाँ पर फिगर में समझाया गया है। ये देखिए एक्स एक्सिस वाई एक्सिस एक पॉइंट ए पर रखा हुआ है जीरो जीरो माइनस फिफ्टीन, एक पॉइंट बी पर लिखा रखा हुआ है जीरो जीरो प्लस फिफ्टीन। तो इसको अगर आगे हम देखते हैं गाइस, देखिए पोजीशन इज एज सोन। अब देखिए पहला चार्ज दिया हुआ है two point five into ten power minus seven, दूसरा चार्ज दिया हुआ है minus two point five into ten power minus seven. Total charge क्या होता है? अभी हमने तुम, तुरंत आपको समझाया था पीछे क्वांटाइजेशन जब समझा रहे थे कि बहुत सारा चार्ज है तो टोटल को ऐड कर देंगे, टोटल निकालने के लिए सबको ऐड कर देंगे, तो क्यू बराबर Q A plus Q B, मतलब two point five into ten power minus seven पहला आया, ये प्लस में है, दूसरा वाला माइनस में है, minus two point five into ten power minus seven, और plus minus overall resultant charge जो हो जाएगा वो हो जाएगा जीरो। अब देखिएगा इस इन दोनों चार्जेस के बीच में अगर हमको डिस्टेंस निकालना हो, अगर हम निकालें तो देखिए एक है minus fifteen centimetre Z coordinate में और एक है plus fifteen centimetre Z coordinate में, मतलब दोनों जेड कोऑर्डिनेट में ही है, एक माइनस में एक प्लस में। या तो आप इसको डिस्टेंस फार्मूला से निकाल सकते हैं या फिर सिंपली देखिए यहां से ओरिजिन से इधर फिफ्टीन और ये ओरिजिन से इधर फिफ्टीन, ओवरऑल हो जाएगा थर्टी सेंटीमीटर जो दूरी है। इसको अगर हम मीटर में बदलना चाहें तो जीरो पॉइंट थ्री मीटर। देखिए गाइस तो आ गया मेरा distance equal to thirty centimetre या जीरो पॉइंट थ्री मीटर। अब इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट का फार्मूला होता है, अ, P equal to Q into two L, मतलब चार्ज इंटू डिस्टेंस बेसिकली समझ सकते हैं। तो दोनों चार्जेस पर जो डाइपोल मोमेंट निकलेगा वो बराबर होगा, क्योंकि दोनों चार्ज का वैल्यू सेम है और यहाँ पर डिस्टेंस भी सेम है। एक ओरिजिन के से प्लस जेड एक्सिस की तरफ फिफ्टीन सेंटीमीटर और एक माइनस जेड एक्सिस की तरफ फिफ्टीन सेंटीमीटर, मतलब ओरिजिन से दोनों का डिस्टेंस कितना है फिफ्टीन सेंटीमीटर, मतलब डिस्टेंस सेम है, मतलब यहाँ डाइपोल मोमेंट भी इक्वल निकलेगा। तो देखिए डाइपोल मोमेंट क्यू ए के लिए, पहला चार्ज के लिए क्यू ए इंटू डिस्टेंस और दूसरा चार्ज के लिए क्यू बी इंटू डिस्टेंस, और फाइनली उतना ही आएगा। और देखिए क्यू ए इंटू डिस्टेंस करेंगे फिर भी आएगा two point five into ten power minus seven और इंटू जीरो पॉइंट थ्री, क्योंकि ये है चार्ज का वैल्यू, ये है डिस्टेंस का वैल्यू, एक प्लस में एक माइनस में, लेकिन यहाँ हमको मैग्नीट्यूड निकालना है तो फाइनली ये आएगा, अ, three, zero point three into two point five आ जाएगा seven point five into ten power minus eight, finally इसका आंसर आ जाएगा। और ये कौन से एक्सिस के अलोंग होगा, जेड एक्सिस के अलोंग, क्योंकि दोनों चार्ज जो है वो जेड एक्सिस के अलोंग रखे हुए हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है गाइस कि एक इलेक्ट्रिक डाइपोल है जिसका डाइपोल मोमेंट दिया हुआ है four into ten to the power minus nine coulomb metre, ये सेंटीमीटर नहीं है कुलॉम्ब मीटर है, वो थर्टी डिग्री के एंगल पर रखा हुआ है इलेक्ट्रिक फील्ड के, और जिसका मैग्नीट्यूड है इलेक्ट्रिक फील्ड का, यहाँ पर मैग्नीट्यूड दिया हुआ है, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी बोल सकते हैं, वो दिया हुआ है five into ten to the power four newton per coulomb. तो यहाँ पर टॉर्क का मैग्नीट्यूड निकालना है कि डाइपोल पर कितना टॉर्क लग रहा है।
बेसिकली बच्चे जो दिया है वो देख लेते हैं। इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट दिया हुआ है four into ten to the power minus nine coulomb metre, angle जो है थर्टी डिग्री दिया हुआ है और इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का वैल्यू दिया हुआ है five into ten to ten to the power four newton per coulomb. Torque निकालना है, टॉर्क का फॉर्मूला हम लोग जानते हैं पीई साइन थीटा, और P जो होता है वो होता है इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट, E जो होता है electric field intensity, sine theta, theta की जगह थर्टी डिग्री दिया हुआ है। फाइनली इस फॉर्मूले पर हम बैठाएंगे तो हमें मेरा आंसर मिल जाएगा। देखिए guys, we know that tau बराबर P sine theta, P के जगह four into ten power minus nine, E के जगह five into ten power four और साइन थीटा की जगह साइन थर्टी डिग्री। इसको सॉल्व करेंगे, ट्वेंटी फाइव फोर जा twenty into ten to the power minus nine plus four minus five और साइन थर्टी का वैल्यू होता है हाफ, तो फाइनली मेरा आंसर आएगा ten to the power minus four newton metre. This is the final torque. अगला क्वेश्चन है गाइस कि a polythene piece rubbed with wool, एक पॉलीथीन के पीस को उल के साथ, उल के साथ, उन के साथ रब किया जाता है, घासा जाता है और ये पाया गया कि एक नेगेटिव चार्ज जनरेट होता है three into ten to the power minus seven coulomb का। तो कितना इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हुआ, सबसे पहला क्वेश्चन ये निकालना है, और दूसरे में निकालना है कि क्या मास का भी ट्रांसफर हुआ। पहला चीज गाइस कि चार्ज दिया हुआ है three into ten to the power minus seven coulomb, number हमको पता नहीं है कितना नंबर इलेक्ट्रॉन का जो है वो ट्रांसफर हुआ है, लेकिन हम लोग ये जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन का चार्ज होता है one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. अब हमको नंबर निकालना है, इसके लिए हम लोग यूज करेंगे क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज का। अभी तुरंत आपको फार्मूला बताएं, क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज का फार्मूला होता है Q बराबर एन ई। Q का वैल्यू दिया हुआ है, E का वैल्यू हम जानते हैं, हमें N निकालना है, तो N बराबर यहाँ होगा Q by E। देखो यहाँ पर Q दिया हुआ था minus three into ten power minus seven और E का value minus one point six into ten to the power minus nineteen, इसको हम बैठाएंगे तो और इसको सॉल्व करेंगे तो आएगा मेरा, यहाँ माइनस में इसलिए लें क्योंकि इलेक्ट्रॉन का चार्ज है और नेगेटिव में चार्ज दिया हुआ है, तो ये सॉल्व करके आएगा one point eight seven into ten power twelve. दूसरा क्वेश्चन था कि क्या चार्ज का ट्रांसफर हुआ पॉलीथीन से, तो देखते हैं इसको। यस गाइस, आंसर होगा यस, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का मास हम लोग जानते हैं nine point one into ten power minus thirty one K G होता है, और यहाँ पर कितना इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हुआ one point eight seven into ten power twelve, तो टोटल मास कितना होगा, एक इलेक्ट्रॉन का मास होता है nine point one into ten power minus thirty one और टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है one point eight seven into ten power twelve, तो टोटल मास कितना होगा, N into mass of one electron, मतलब one point eight seven into ten power twelve into nine point one into ten power minus thirteen. Overall solve करने के बाद आएगा one point seven zero six into ten power minus eighteen K G. तो यहाँ ये हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन था। वीडियो पसंद आता है गाइस तो लाइक कीजिए, पसंद नहीं आता है तो डिसलाइक कीजिए, लेकिन डिसलाइक क्यों किया इसका कमेंट सेक्शन में कारण जरूर बताइए। अगले संडे फिर हम लोग लेके आएंगे न्यूमेरिकल्स, और संडे का हमारा लेक्चर थोड़ा डिफरेंट।
डिफरेंट रहने वाला है। अगर इतनी बड़ी लेंथ की वीडियो चाहिए तो बताइए, अगर छोटी थोड़ी करनी है तो मैं एक्सप्लेनेशन थोड़ा कम करूंगा, आप ये भी कमेंट सेक्शन में फीडबैक दे सकते हैं गाइस। और जो बच्चे नए थे उनको समझ में आया या नहीं, समझ में आया तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में यस लिखिए, नहीं तो नो लिखिए। आगे अगले वीडियो में हम आपके सारे डाउट्स को क्लियर करेंगे। आप अलग-अलग मीडिया हैंडल्स में हमसे जुड़ सकते हैं, Facebook, Insta, Facebook, Insta, Telegram, आपको जहां से भी जुड़ना है आप जुड़ सकते हैं। सबका लिंक वीडियो के नीचे आपको मिल जाएगा गाइस। और तब तक के लिए बाय, मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में, हमारा जो थ्योरी का पार्ट होने वाला है मंडे को। तब तक के लिए बाय, गॉड ब्लेस यू और थैंक्स, थैंक्स अ लॉट।